आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हाय, यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि वायलिन का जो स्ट्रिंग है, ओके, उसको काफ़ी ज़्यादा टाइट कर दिया गया है। ओके, नाउ इस वायलिन को, ठीक है, एक tuning fork के साथ ऑक्सीलेट करा रहे हैं, ठीक है। tuning fork का जो फ्रीक्वेंसी है वो है 440 हर्ट्ज, ठीक है। सो हम लोग को 4.5 बीट पर सेकंड मिल रहा है, ठीक है। इसका क्या मतलब, तो देखो ये है हमारा वायलिन का स्ट्रिंग, ठीक है। स्ट्रिंग को काफ़ी टाइटली स्ट्रेच कर दिया गया है। ओके, नाउ इसके बगल में एक हम लोग tuning fork वाइब्रेट करा रहे हैं, ठीक है। tuning fork का वाइब्रेशन है 440 हर्ट्ज, ठीक है। नाउ इन दोनों के वाइब्रेशन से हम लोग को जो बीट मिल रहा है वो मिल रहा है 4.5 पर सेकेंड। ओके, इसका क्या मतलब कि इन दोनों के फ्रिक्वेंसी का जो डिफरेंस होता है, ठीक है, वही होता है बीट पर सेकेंड। ओके, इसका मतलब कि इसका जो फ्रिक्वेंसी होगा, ओके, इसके फ्रिक्वेंसी से इतना ज़्यादा होगा या फिर इतना कम होगा। ओके, यानी कि ये जो स्ट्रिंग है, ठीक, इसका फ्रिक्वेंसी होगा, इसके वाइब्रेशन का जो फ्रिक्वेंसी होगा वो होगा 440 प्लस 4.5 या फिर 440 माइनस 4.5 हर्ट्ज, ठीक है। ये दोनों में से कोई एक होगा। ओके, तभी जाके हम लोग को अगर इन दोनों को साथ में वाइब्रेट कराएंगे, ठीक है, तो इतना बीट पर सेकंड सुनाई देगा। ओके, हम लोग को क्वेश्चन में क्या पूछा है, what is the period of the violin string oscillation, ठीक है। सो देखो यहाँ पे हम लोग पहले फ्रीक्वेंसी का वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है, यहाँ से हम लोग को टाइम पीरियड का वैल्यू निकाल लेंगे। ओके, सो देखो यहाँ पे क्वेश्चन में बोला हुआ है कि जो वायलिन है, ठीक है, इसके स्ट्रिंग को, को काफी ज्यादा टाइट स्ट्रेच कर दिया गया है। ओके, इस वर्ड से हम लोग को पता चलेगा कि इन दोनों में से कौन सा फ्रिक्वेंसी सही है इस वायलिन के स्ट्रिंग के लिए, ठीक है। सो जब भी हम लोग स्ट्रिंग के वायलिन को काफी टाइटली स्ट्रेच करेंगे, ठीक है, इसका जो फ्रिक्वेंसी है, ओके, ये नॉर्मल फ्रिक्वेंसी से बढ़ जाएगा। ओके, इसका मतलब कि ज्यादा अमाउंट वाला जो फ्रिक्वेंसी होगा, ओके, वही करेक्ट फ्रिक्वेंसी होगा इस पर्टिकुलर केस के लिए, ठीक है। सो इन दोनों में से ज्यादा कौन सा है, ये वाला, ठीक है। सो ये होगा वायलिन का फ्रिक्वेंसी, ठीक है। सो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं वायलिन का जो स्ट्रिंग है, ठीक है, इसका फ्रिक्वेंसी है 444.5 हर्ट्ज, ठीक है। हम लोग को निकालना क्या है, time period of the oscillation, ठीक है। सो वायलिन के स्ट्रिंग का जो टाइम पीरियड होगा इसके oscillation का, वो होगा one by frequency, this value is equal to one by four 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 point five, this value is equals to 2.25 into 10 का power minus 3 second. Okay, so this is the value of the time period of the oscillation of the string of the violin. Okay, this value will be our answer. I hope you got it. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।